ओम नमाशिवाए नए वर्ष की आप सभी को धेर सारी सुभकामना है यह वर्ष आपको सफलता के उच्चितम शिखर तक ले जाए और आपका स्वास्त मन मुताविक बना रहे किसी भी राशी का वस्फल बताने से पहले प्रतेक ग्रहों के वर्तमान समय की स्थिती का परिचय आवस्यक होगा एक निर्धारित नियम के अनुसार प्रतेक ग्रह अपनी राशी बदलते हैं, नक्षतर बदलते हैं और उसी अनुसार प्रतेक जात्रकों पर उनका अपना अपना प्रभाव मासूस होता है जिस राशी में जैसी प्रवरित्ती जिस ग्रह की बनेगी मित्र राशी हैं या सत्रु राशी हैं या नीच के हैं या उच्छी के हैं इन सारे कारकों के अनुसार दैनिक जीवन प्रभावित होता है वर्ष 2019 में पहले हम चर्चा करेंगे ऐसे ग्रहों की जो लंबे समय तक एक ही राशी में बने रहते हैं जिसमें सनी देव पहले नंबर पर आते हैं इस वर्ष सनी देव वर्ष परियंत पूरे साल धनु राशी में ही चलते रहेंगे हाँ यह वक्री अवस होंगे एक मई से 20 सितंबर तक वक्री बने रहेंगे अब आये देखते हैं राहू और केतु के लिए जो की 23 मार्च को करक राशी से वक्री होते हुए मिथुन राशी पर आ जाएंगे मगर 9 अपरेल से वक्री होकर 10 अगस तक वक्री अवस्था में ही बने रहेंगे और 5 नवंबर को धनु राशी में पूना प्रवेश करेंगे सेज समय धनु राशी में ही चलते रहेंगे बागी ग्रहों में सूरी मंगल बुध और सुक्र की त्वरित गती से राशी बदलने वाले ग्रह हैं जो लगभग प्रत्यक मार्ग ही राशी बदलते रहते हैं उपर एक सारे ग्रहों का सरभावनिक भौमिक मिला जुला प्रवाव फलादेश के रूप में तयार होता है आई चर्चा करते हैं मेश राशी के जातों के लिए कैसा रहेगा आपका स्वास्त कैसी रहेगी आजीविका कितने सफल होंगे क्या उतार चड़ावा सकता है आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी बिद्याथियों के लिए परिक्षा प्रतियोगिता में कैसे और कव सफलता मिल सकती है घर परिवार पत्नी मधुर संबंद और समाज के दाइरे को लेते हुए आपके समक्स प्रस्तुत करते हैं पहले मोटे तोर पर वर्ष परियंत का राशिफल बताते हैं फिर उसे विस्तार पूर्वा प्रतेक विशे को लेकर चर्चा करेंगे साथ ही उसमें वह समय जो आपके लिए विशे सुप्रमधियों वाला रहेगा उसकी भी विस्तार से चर्चा करेंगे उन्हें आप नोट कर सकते हैं ताकि वर्ष भर उसका लाव ले सके आपके लिए यह वर्ष आपको सफल बनाने के लिए पहले से ही तयार है आपके लिए यह वर्ष अत्यधिक सफलता और लाव देने वाला रहेगा किसी व्यक्ति पर अत्यधिक विश्वास करना उचित नहीं होगा आपके प्रयासों में सफलता को लेकर थोड़ा समय लग सकता है मगर सफल अवसे होंगे धैर योर सैयम काईम रखें शुरुवाती वर्ष में खर्च होने की संभावना इस माह परियंत बनी रहेगी साती साथ वाद विवाद की स्थितियों से भी बचना चाहिए बाल बच्चों की उन्नती होगी भूमी वाहन मकान के क्रे विक्रे के लिए थोड़ा समय लग सकता है प्रयास जारी रखें माता-पिता के साथ मतभेद होने की संभावना बनती है दिद्यातियों के लिए अध्यान अध्यापन में कोशिश करनी चाहिए आर्थिक इस्थिति में उतार चढ़ाओ बना रहेगा संतान पक्ष की योर से सहयोग मिलता रहेगा वैवाहिक जीवन सुफ में बना रहेगा ब्यापार चेत्र में नए कारे का श्रीगणेश हो सकता है अच्छे नौकरी वर्ष के उत्राथ में मिलने की उमीद है आई ये विश्थार से चर्चा करते हैं वर्ष के प्रारंब से ही मंगल की इस्थिति मीन राशी में बनी हुई है जो की चार फरवरी तक बनी रहेगी अता स्वास संबंधी संवेदन सिल्ता उतार चड़ाओ चार फरवरी तक महसूस होगा तत पस्चात आप स्वास संबंधी मामलों में राहत महसूस करेंगे मंगल आपकी राशी पर रहेंगे और यह आपकी राशी पर 21 मार्श तक चलते रहेंगे इस दोरां स्वास्त उत्तम होगा जो परेशानिया लंबे समय से चलिया रही थी उसमें चमतगारिक सुधार होगा और उर्जावान पहले से अधिक महसूस करेंगे हलाकि राहू की स्थिती आपके चतूर्थ भाव में 23 मार्च तक बनी रहेगी तत्पस्चात राहू आपके पराक्रम भाव में गोचर कर जाएंगे जो असंतुष्टी लगभग डेढ़ वर्सों से बनी हुई थी सारी सुख सुविधाओं के बावजूद भी मानसिक और सारीरिक सुकून नहीं मिल पा रहा था उसमें भी 23 मार्च के बाद सुधार होने लगेगा और संतुष्टी महसूस होगी तत्पस्चात मंगल और व्रिहस्पत्ती का समसब्तक योग कायम हो जाएगा जिससे बड़े बुजूर्गों से तातकालिक प्रेरणा और सही मार्च दर्शन भी मिलने लगेगा आध्यात में क्रूची बढ़ेगी और हार्मोनल समस्चाएं जैसे ग्रंथियों से संब्लित समस्चाएं सुगर फाइराइड इत्याजी में सुधार होगा और भी बेहतरीन और मजबूत स्थिती होती चली जाएगी जब सूर्य आपकी राशी पर होंगे उसी समय ब्रिहस्पती भी आपके भाग भाव में गोचर करेंगे इस दोरान थोड़ी बहुत जो परेसानिया रह गई थी वहां भी समाप्त हो जाएगी और आप पहले से और परोता जाए इस फूर्तिवान और उर्जावान महसूस करेंगे नवंबर माह में ब्रिहस्पती के धनू राशी में आने पर बिभिन प्रकार की समस्याओं के मूल रूप से समाप्त होने की संभावना हो जाएगी मगर अपनी आदतों जीवन सहली और खान पान वगेरा में विशेश ध्यान देने की आवसिकता वर्ज के प्रारंभ से ही होनी चाहिए आर्थिक स्थित्ति कैसी रहेगी? में शराशी के जात्कों के लिए वर्ज के प्रारंभ में ही नई कारी और जनाओं पर कारे करना जोखिम भरा हो सकता है अपवय की संभावना बनती है, बिना सोचे समझे हरबड़ी और जल्दवाजी में लिये गए निरने बहुत सार्थक नहीं हो सकते जिसके कारण दुख और उप्साहिंता की संभावना बनती है हलाकि साजेदारी लावदायक रहेगी, साजेदारी के कारियों में बेहतर लाव हो सकता है कला और तक्निकी से जुड़े ब्यक्तियों के लिए नए आउसर मिलेंगे बिना प्लान किये हुए या बिना सोच समझ कर निवेश करना उचित नहीं होगा साथे किसी पर तातकाली प्रभाव से तुरंत विश्वास करना हानिकारक हो सकता है किसी के प्रभाव में आकर निर्णे लेना उचित नहीं होगा आपको महसूस होगा कि हर कारे रुक्स आ गया है सनी आपके भाग भाव में बैठे हुए हैं अता थोड़ी देरी हो सकती है मगर कार ये अवश्य पूरे होंगे मंगल के आपकी राशी पर आने पर नौकरी करने वाले जातकों को पुरोनती का मौका मिलेगा आपके मन मुताबिक जगह जाने की अनुकूलता बन जाएगी ट्रांसफर इत्यादी हो सकता है ब्यापारी गत्विधियां बढ़ेंगी और कारेच शित्र का बिस्तार होगा यही इस्तिती अप्रेल से और भी सुधार में आएगी जब राहू गोचर वस पराक्रम भाव में चले जाएंगे और सूर्य अपनी उच्छ रासी मेश रासी में गोचर करेंगे ऐसी परिस्तितियों में मन माफिक जगा पर ट्रांसफर होना जिसकी आप बहुत दिनों से प्रतिक्षाट कर रहे होते हैं वह अनकूल समय और परिस्तितियां पैदा हो जाएंगी ब्यापारी वर्व अपने ब्यापार से संतुष्ट रहेंगे और नए नए प्रस्ताव सामने आएंगे जिससे आर्थिक पक्ष मन मुताबिक सुद्रिड बना रहेगा हलाकि विदेश यात्रा की संभावना वर्ष के प्रारंभ से ही बना हुआ प्रतित होता है विद्यार्थियों के लिए यह वर्ष की सुरुवार सामाने धंग से होगी मगर अप्रेल मई का समय आपकी प्रतियोगी परिक्षाओं में सफलता की ओर इशारा करता है आत्मिश्वास बढ़ता जाएगा और विश्लेशनात्मक पहलू में चमतकारिक रूप से सुधार होगा यदि संगती से बुरी संगती से बचे रहा गए और अपने लक्ष पर केंजित रहे तो सफलता निश्चित रूप से मिलेगी आपकी मेहनत में जरासी चूप के करण रुकावट आने की संभावना भी बनती है ब्यर्थ के बाद विवाद से बचें समय का निश्चित रूप से सदुपयोग करें आत्म दिश्वास बनाए रखें और मोटी मोटी बाधा या परेशानियों से घवराने की आवसेक्ता नहीं आए पूना हैसी स्थिती फिर मिलेगी जब सूरी मंगल और सुक्र की यूती पंचम भाव में गोचर करेगी जिसका समय अगस्त से 18 अगस्त से 17 सितंबर तक कायम रहेगा यह समय भी आपको मेहनत का फल दिलाने में पूर्ण रूप से सक्षम होगा और सहयोग करेगा पूत्र और भावी संतान के प्रतिश सहयोगी समय अप्रेल मई और अगस्त सितंबर का रहेगा जिसमें संतती लाव के साथ-साथ पूत्र के विकास उत्थान और उन्नती के मार्ग तसस्त होंगे शाधी और भावनात्मत रिष्टों में कैसा रहेगा आपका समय अब तक यदि आपकी शाधी नहीं हुई है तो इस वर्ष शुरवात में ही ऐसे योग बने हैं जिसमें आपकी शाधी तै हो सकती है और इस वर्ष के उतरार्ध में शाधी होने का प्रबल योग बनता है इस वर्ष नहीं रिष्टों की शुरवात होगी और आप सफल भी रहेंगे आपके अंदर प्रेम जाहिर करने की हिम्मत भी बढ़ने वाली है और अंतर मुखी प्रवरित्ती समाप्त होगी क्या सावधानियां होनी चाहिए इस वर्ष की सुरुवात से ही मंगल के ब्याभाव में होने से अनावस्चक वादविवाद में ना पढ़ें खास तोर पर चार फरवरी तक मंगल पर राहु की नवम द्रिष्टी पढ़ने से अदालती कारेवाही और यदि आपकी दसा गड़बड है तो जेल जाने का खत्रा भी बना रहेगा ततपस्चात राहु मंगल की यूती साथ मई से 22 जून तक सावधानी वाली होनी चाहिए जिसमें पित संबंधी समस्याएं गाल ब्लेडर की समस्या और कानों की समस्या होने कंधे और पैरों में जकडन की समस्या संभावित है यहां अधिसमेजन सील समय है आपरेशन से भी इनकार नहीं किया जा सकता है रिष्टों को निभाने में भी सावधानी बरते हैं घरेलू कलह और अपने बंदों बांदों से भी आत्मिक कष्ट संभव है वर्ष के उत्तरार्थ तक ब्रिहस्पती से स्वासंबंदी सावधानिया रखनी चाहिए जिसके प्रती समय समय पर उचित चिकिस्षक किये परामर्स लेते रहना चाहिए और इस दवरान गाड़ी सावधानी से चलाएं विशेश उपलभी वाला समय 5 फरवरी से 21 मार्श तक रहेगा दूसरा समय 15 अप्रिल से 15 माई तक रहेगा तीसरा समय 16 अगस से 16 सितंबर तक रहेगा मगर इस दोरान स्वास पर भी ध्यान देने की आवस्यक्ता होगी इश्वर प्रकृति या समय यह तीन सुनारे मौके देगी जिसमें यदि आप आपने पहले सही तयारी की है तो विशेश उप्रवधी हासिल हो सकती है जिस भी विशेश पर आप केंद्रित होंगे सफल हो सकते हैं यह वर्स आपके लिए धेर सारे अवसरों को ले कर आएगा ऐसा प्रतीत होता है कि इश्वर आपकी परिक्षा ले रहे हैं थोड़ा समय लग सकता है मगर कारे अवस्यकूरे होंगे क्या उपायब किये जा सकते हैं जिससे हर छेतर में उपलब्धी हासिल हो स्वास्त उत्तम बना रहें विग्न बाधाओं में कमी आवे अर्थिक इस्थिती मजबूत रहें और हर कारे निर्विग्न रूप से संपन्द हो सर्वप्रथम किसी से भी जो भी आप वादा करें उसको पूरी तरह से निभाने की कोशिश करें अपने भाई बंधुओं से नेक नियती, पारदर्शिता, आजर की प्रभृत्ती और सभाद को रिस्तिती बनाए रखें इससे मंगल की असुव इस्तितीयों से छुटकारा मिलेगा और मंगल की इस्तिती और मजबूत होगी बड़े बुजूर्गों की सेवा मातापिदा का ध्यान दखें गुरु अध्यापक या बुजूर्गों की यथा सकति सेवा करें ब्रिहस्पत्य की अनुकूरता मिलेगी और सारे कारे सुचारू ढंसे संपन होते रहेंगे सीव चालीशा और हन्मान चालीशा रोज करें सूरे देओं को अर्ख दें और केले के पौधे में रोज जल डालें इस वर आपकी हर मनो कामना पूरी करेंगे